दोस्तों, अगर आप WordPress पे काम करते हैं तो आपको अक्सर कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आती होगी। तो उनमें से ही एक प्रॉब्लम के बारे में आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ, जो कि अक्सर आती है सामने, सभी ब्लॉगर्स के सामने, डेवलपर्स के सामने। तो ये बहुत ही छोटी सी प्रॉब्लम है और इसको कैसे जल्दी से सॉल्व करना है उसका सोल्यूशन मैं आपको देने वाला हूँ। तो इस वीडियो को पूरा का पूरा देखिएगा, जिसमें मैं आपको पूरा एकदम डीप में जा कर के बताने वाला हूँ कि कैसे आपको अपने इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। तो अगर आप इस वीडियो को देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा और आप अपनी website पे आने वाली प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे। तो दोस्तों, मैं इसी तरह की जानकारी और भी लेकर के आता रहता हूँ, और अगर इस तरह का इस वीडियो से जुड़ा हुआ कुछ क्वेश्चन रहे तो आप नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं। तो ज़्यादा समय न लेते हुए आइए चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन की तरफ और शुरू करते हैं इस वीडियो को, और मैं आपको बताता हूं कि कैसे आप अपने इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं।
आ गया हूँ मेरे लैपटॉप पे। तो सबसे पहले मुझे ओपन करना होगा मेरा सी पैनल। तो ये website है, आप इसको देख लीजिए, ये चल नहीं रही है अभी। और अब चलते हैं सी पैनल के लिए। तो मैंने मेरा डब्ल्यू एच एम खोल के रखा है। डब्ल्यू एच एम से मैं सी पैनल में जाऊँगा। तो ये है मेरा सी पैनल। आपको क्या करना है, सी पैनल में जाके फाइल मैनेजर पे जाना है। फाइल मैनेजर पे जब आप जाएंगे तो यहाँ पे पब्लिक एच टी एम एल के अंदर आपको जाना है, और फिर उसके बाद डब्ल्यू पी कंटेंट में, डब्ल्यू पी कंटेंट के बाद प्लगइन्स नाम का फोल्डर आपको मिलेगा। इसको आपको सिंपली रीनेम कर देना। तो सिंपल आप कुछ भी नाम ऐसा डाल सकते हैं, मैंने केवल न्यू कर दिया। अब जब आप website को अपने रिफ्रेश करेंगे तो देखेंगे कि आपकी website चालू हो गई है। तो अभी आप क्या कर सकते हैं कि अपनी website में लॉगिन कर सकते हैं। तो सिंपली वापस मैं डैशबोर्ड पे आ गया अपनी website के। तो अब आप जब प्लगइन्स में जाएंगे तो देखेंगे कि सारी की सारी प्लगइन यहाँ पे यहाँ से हट गई हैं, क्योंकि हमने वहाँ फोल्डर रीनेम कर दिया है, तो इसलिए इसको प्लगइन नहीं मिल रही है। तो अभी हमें वापस से प्लगइन को यहाँ पे लेके आना पड़ेगा। तो उसके लिए क्या करेंगे, फोल्डर पे जाएंगे और नेम को फिर वापस वैसे ही चेंज कर देंगे जैसे कि पहले था। और जैसे ही आप इसको रीनेम करेंगे यहाँ पे सारी की सारी प्लगइन्स आ जाएंगे। ये सारी प्लगइन आ गई। अब आपको बस क्या करना है कि अपनी जो प्लगइन है, जो आपके काम की प्लगइन है, उनको आप एक्टिवेट कर लीजिए। अगर कोई प्लगइन ऐसी है जो आपके काम की नहीं है तो उसको आपको एक्टिवेट करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन जो काम की प्लगइन है वो आपको एक्टिवेट कर लेना है। तो बहुत छोटा सा एकदम ट्रिक है और देखिए कितना बढ़िया चलने लगा। और ये website आप देखिए बराबर प्रॉपर website मेरे चलने लगी, blog मेरा प्रॉपर चल रहा है। तो I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ मेरे वीडियो को शेयर भी कर दीजिए। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।